Hello everyone, welcome to the channel Zorawar classes. आप सबका स्वागत है आज की इस मैथ्स की क्लास में। As you know that कि हमने लास्ट सेशन में Percentage को डिस्कस किया था। Percentage में हमने कंसेप्ट को सीखा था, जो कंसेप्ट होता है Percentage का कि उसके जो फ्रैक्शंस वैल्यू होती हैं वो भी हमने सीखा था, एंड साथ में टेन क्वेश्चंस किए थे गाइज। सो आज के जो टेन क्वेश्चन होने वाले हैं वो थोड़ा सा नेक्स्ट लेवल पर होने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं ये जो क्लास है ये आपकी प्रीमायर है, ठीक है। और इस प्रीमायर क्लास की जब लाइव चैट चलेगी तो मैं अवेलेबल रहूं, ठीक है। तो आप अच्छे से ध्यान से इस पूरी क्लास को अटेंड करेंगे और अपने क्वेश्चंस के आंसर देंगे। And and end of the session में आपको बताना है कि आज के दस क्वेश्चंस में से आपके कितने बने हैं, मतलब कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, ठीक है। और उसके पहले सबसे पहले हम रिवाइज करेंगे जो हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था। तो हमने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था वो हम देख लेते हैं एक बार। हमने पढ़ा था फ्रैक्शन वैल्यू और Percentage का रिलेशन, ठीक है, जिसमें से बहुत सी फ्रैक्शन वैल्यू मैंने आपको बहुत आसानी से याद करने के लिए बता दी थी। जैसे कुछ एग्जांपल देता हूं, हंड्रेड परसेंट की, हंड्रेड परसेंट को हम क्या लिख सकते हैं, तो हम इसको वन लिखेंगे। इसी तरह से अगर हम इसमें टू से डिवाइड करें, आप लोग भी साथ में बताते जाइए, अगर हम टू से डिवाइड करें तो फिफ्टी परसेंट को हम क्या लिखेंगे, वन बाई टू लिखेंगे। अब नेक्स्ट जो आता है ये इंपॉर्टेंट है, ये जरूरी है आपको याद करना, thirty three complete one by three percent को क्या लिखेंगे बेटा, तो इसको लिखेंगे वन बाई थ्री। इसी तरह से अगर हम चार से डिवाइड करें तो हमें क्या मिलेगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट, और इसको क्या लिखेंगे, वन बाई फोर। एंड फाइनली अगर हम पांच से डिवाइड करें तो हमें मिलेगा ट्वेंटी परसेंट और इसको लिखेंगे हम वन बाई फाइव। ठीक इसी तरह से अगर हम आगे बढ़ें तो हम अगर छह से डिवाइड करें तो हमें मिलेगा sixteen complete two by three percent और इसकी फ्रैक्शन वैल्यू जो होगी वो हो जाएगी वन बाई सिक्स। अगर हम सात से डिवाइड करें तो हमें मिलेगा चौदह सही दो बटा सात परसेंट और इसकी फ्रैक्शन वैल्यू हो जाएगी एक बटा सात। मैंने आपको कल बताया था कि बेटा जिसको फ्रैक्शन आता है ना, सिलेक्शन उसी का होता है, बस इतनी सी बात जान लीजिए। तो आपको अपने फ्रैक्शन पर पकड़ बनानी है, मजबूत करना है अपने फ्रैक्शन को। इस तरह से अगर आठ से आप डिवाइड करोगे तो यहां पे साढ़े बारह मिलता है, twelve complete one by two percent equal to one by eight.
इस तरह से अगर आप 9 से डिवाइड करोगे तो आपको मिलेगा 11 कंप्लीट वन बाई नाइन परसेंट और इसकी फ्रैक्शन वैल्यू वन बाई नाइन ही होती है। और अगर आप 10 से डिवाइड करोगे तो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू हो जाएगी वन बाई टेन। और इसी तरह से अगर आप 11 से डिवाइड करोगे तो ये हो जाएगा 9 कंप्लीट वन बाई इलेवन परसेंट और इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है वन बाई इलेवन। ठीक है, तो यहां तक मैंने आपको करा रखा था अगर आपने लास्ट सेशन अटेंड किया हो। एंड आई होप एक बार आप जरूर फीडबैक दीजिएगा इस क्लास के बाद कि आपको ये जो टॉपिक वाइज क्लासेस लग रही हैं, ये जो चल रही हैं आपकी टॉपिक वाइज क्लासेस, ये क्लासेस आपको कितना हेल्पफुल हेल्प कर रही हैं, उसकी ग्रेडिंग आप कर सकते हो कि ये आपको ए प्लस प्लस कर रही हैं या ए प्लस प्लस कर रही हैं या ए प्लस कर रही है या ए ग्रेड में कर रही है, कितना हेल्प आपको दे रही हैं ये क्लासेस, ये आप इसकी ग्रेडिंग जरूर कीजिएगा। आज फीडबैक दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में दीजिएगा गाइस, ठीक है, कमेंट बॉक्स में मुझे इसका फीडबैक चाहिए। हाँ, लेकिन आज का जो सेशन है वो इंपॉर्टेंट इसलिए भी है कि हम कंसेप्ट और पैटर्न, मतलब ये मैंने आपको लर्न करने के लिए दिया था, साथ में मैंने आपको पैटर्न भी सिखाया था कि हम किस तरह से percentage को हैंडल करते हैं, ठीक है, किस तरह से हम पैटर्न से percentage को हैंडल करते हैं, ठीक है। तो इतना तो हमारा रिवीजन था जो हमने लास्ट क्लास में किया था। अब आज स्टार्ट होगा आपके होमवर्क क्वेश्चन से। तो ये आपको होमवर्क क्वेश्चन दिया गया था। अब इस क्वेश्चन का आंसर ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। लिखा गया है if the radius of circle is increased by 1%। बेटा ध्यान से सुनिएगा, कभी भी अगर यही होता कि एक रेक्टेंगल है जिसकी लेंथ 1% इंक्रीज की जा रही है और ब्रेथ 1% इंक्रीज की जा रही है, तो ये तो दो साइड हो गई ना कि लेंथ और ब्रेथ दो साइड हो गई। बट एक्चुअल में सर्कल के अंदर जो रेडियस, जो फॉर्मूला होता है इसके एरिया का, एरिया का वो होता है पाई आर स्क्वायर, और जो रेक्टेंगल के अंदर एरिया का फॉर्मूला होता है वो होता है लेंथ इंटू ब्रेथ। तो मैं क्या बताना चाहता हूं, होते तो ये दोनों लेंथ ही हैं, बट इनके नाम अलग-अलग हैं, मतलब इनकी दो साइड दिए हुए हैं जिनका नाम अलग-अलग दिया हुआ है, मतलब दोनों को मीटर में ही मापेंगे लेकिन नाम अलग है, इसको लेंथ बोलते हैं, इसको ब्रेथ बोलते हैं। लेकिन इस सर्कल के एरिया के फॉर्मूले के अंदर ऐसा दो साइड नहीं होता है। मैं ये दो साइड की बात क्यों कर रहा हूं अभी आप समझ जाओगे थोड़ी देर में। इसमें क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, ये जो आर स्क्वायर है बेटा, इसको हम आर इंटू are लिख सकते हैं। तो ये अपने आप में दो चीजें हो गई। अब देखो यहां लिखा क्या गया है, त्रिज्या में 1% की वृद्धि। तो सर अगर पाई आर स्क्वायर है इसका मतलब कि आर इंटू are, मतलब एक बार 1% इसमें वृद्धि की जाएगी पहले वाले में, और एक बार इसमें दोबारा भी वृद्धि की जाएगी क्योंकि इसमें दो बार आर है। अब आप समझिए, जिस तरह से इसमें एक परसेंट लंबाई में की गई थी और एक परसेंट चौड़ाई में की गई थी, तो यहाँ पे क्वेश्चन में लिखना पड़ेगा क्वेश्चन बनाने वाले को कि लंबाई में कितना और चौड़ाई में कितना। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन बनाने वाले को यह चीज लिखने की जरूरत नहीं है कि लंबाई में कितना और चौड़ाई में कितना, क्योंकि दोनों चीजें सेम है, त्रिज्या ही है, इसलिए उसने सीधे सीधे लिखा है कि त्रिज्या में एक परसेंट की वृद्धि होगी। बट समझना आपको है कि उसने लिखा है त्रिज्या में एक परसेंट की वृद्धि होगी, लेकिन उसका एरिया कितने परसेंट चेंज होगा इसको पता करने के लिए बेटा आपको इस आर स्क्वायर का कंसेप्ट समझना पड़ेगा। यहां दो बार आर है, इसलिए आप जो वृद्धि लेंगे वो दो बार आप ले रहे हैं, मींस एक्स की भी वैल्यू वन है और वाई की भी वैल्यू वन है। तो चेंज Percentage का फॉर्मूला कल मैंने आपको बताया था। चेंज Percentage का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, वो होता है x plus y plus x y and divided by hundred. इसको भर लो, वैल्यू पुट कर दो, तो x की भी वैल्यू प्लस वन है, y की भी वैल्यू प्लस वन है, और x इंटू वाई यानी one into one and divided by hundred. तो ये देखिए वन एंड वन कितना हो गया, ये हो जाएगा टू। और देखिए एक में अगर आप सौ से भाग करोगे, एक में अगर आप सौ से भाग करोगे तो बेटा आपको मिलेगा पॉइंट जीरो वन। कितना मिलेगा, पॉइंट जीरो वन, और उसको यहां पे ऐड कर दो तो this will be your answer. And ये प्लस के साथ है इसलिए यहां पर ये इंक्रीज होगा, तो answer will be two point zero one percent increase होगा। मैं फिर से रिपीट करता हूं, चूंकि त्रिज्या चूंकि त्रिज्या एक परसेंट बढ़ रही है और पूछा गया है कि एरिया में कितना चेंज होगा, और बेटा एरिया का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. पाई जो होती है कांस्टेंट वैल्यू होती है, इसमें कोई चेंज नहीं होगा। आर जो है वो दो बार लिखा गया है, तो अगर त्रिज्या केवल अकेले त्रिज्या में आर एक परसेंट है, इसका मतलब दोनों में एक एक परसेंट की वृद्धि हो रही है। और अगर आपको दो वैल्यू मिल गई तो आपको कुछ नहीं करना है, एक एक्स हो गया एक वाई हो गया, और परसेंट चेंज का फॉर्मूला लगाना है, परसेंट चेंज का फॉर्मूला लगाना है, और यहां पे लिखना है one plus one plus one into one divided by hundred, और इस तरह से इसको सॉल्व करना है। आंसर आ जाएगा two point zero one percent. Clear, समझ में आया ये चीज? चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको होमवर्क दिया गया था, लिखा गया eleven percent of which number is thirty three. पूछा गया है किस संख्या का ग्यारह प्रतिशत तैंतीस होगा। अब समझिए ऐसे क्वेश्चंस को कैसे करते हैं, परेशान नहीं होते हैं कि सर संख्या क्या होगी ऐसा मान लें, ऐसे नहीं करते हैं। एक जवाब, सिर्फ एक जवाब, ऐसे क्वेश्चन का सिर्फ एक जवाब अगर आपको पता है जो मैं पूछने वाला हूं तो आप जरूर इसका आंसर कर दोगे। कोई भी नंबर, कोई भी वैल्यू, कोई भी इंसान अपने आप में कितने प्रतिशत होता है, कोई भी नंबर अपने आप में कितने परसेंट होती है, हंड्रेड परसेंट होती है। तो बेटा उस संख्या का इलेवन परसेंट दिया गया है थर्टी थ्री, मीन्स थ्री टाइम्स है, जितना Percentage है उसका तीन गुना वैल्यू है।
तो कोई भी संख्या का 11% अगर 33 है तो वो संख्या अपने आप में 100% होगी। तो सर 100% की वैल्यू कितनी आएगी? ये इसका भी 3 गुना करोगे तो ये हो जाएगा 300। इस तरह से आंसर हो जाएगा, वो नंबर कौन सी होगी, वो 300 होगी। संख्या क्या होगी, 300 होगी। ठीक इसी पैटर्न पर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, आगे के क्वेश्चन पर चलते हैं। और जो अगला क्वेश्चन है वो भी ठीक इसी तरह से है। लिखा गया है if x percent of 350 is 21, लिखा गया है x percent of 350 is 21। एक बात बताओ, अपनी अकल लगाओ, पूछा गया x का मान कितना होगा, वो छोड़ो क्या है ये, ये अलग की बात है, बस आप एक बात बताओ 350 का 10% कितना होगा? 350 का 10% कितना होगा? सर बहुत आसान है, 35 होगा। भाई ये अपने आप में 100% है तो इसका 10% कितना होगा, 35 होगा। अब एक बात बताओ, ये जो वैल्यू लिखी गई है ये 35 से भी कम है, जो वैल्यू लिखी गई है वो क्या है, 35 से भी कम है ना। तो अब बताओ 5% कितना होगा? सर 5% जो होगा, 5% जो होगा वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका 35 का भी आधा, तो 17.5। कितना हो जाएगा, 17.5। ओके, अभी बताइए अगर 5% 17.5 है, सॉरी 5% अगर 17.5 है तो 1% कितना होगा? सर 10% अगर 35 है तो 1% 3.5 हो जाएगा। अब ये मैं क्यों किया, अकल लगाओ अपनी, 21 के पास पहुंचना, इसका मतलब 17.5 में ही कुछ जोड़ना पड़ेगा। कितना जोड़ना पड़ेगा, 3.5 जोड़ना पड़ेगा। तो 3.5 क्या होगा, अगर 10% 35 है तो 1% बेटा 3.5 होगा। कैसे आ रही हैं ये सब चीजें, देखो अगर 350 100% है, एकदम इत्मीनान से समझो, तो इधर से एक जीरो सरकाओ, इधर से एक जीरो सरकाओ, बचा क्या, 10% इधर, इधर 35%, इधर 35 बचा, मतलब 10% की वैल्यू हो गई 35। अगर मैं 1% पूछता, इसका मतलब 10 से इसमें भाग देना है, दोनों साइड में 10 से भाग देना है, तो इधर 10 से भाग दोगे तो ये 1 बन जाएगा, इधर 10 से भाग दोगे तो 3.5 बन जाएगा। और इसी 10 का मैंने आधा कर दिया, मतलब 2 से भाग दे दिया, तो इधर जब 2 से भाग दोगे तो ये 17.5 बन जाएगा। अभी सिर्फ इन दोनों वैल्यू को ऐड कर दो, तो देखो 17.5 और 3.5 कितना हो गया, 21 हो गया कि नहीं हो गया, और ये आंसर आ गया 6। क्या आंसर आ गया, 6 आ गया। क्लियर हो गया?
इस तरह से हम इसको कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है वो भी देख लेते हैं। लिखा गया है x percent of 350 equal to 21। अब देखो बेटा, परसेंट को मैंने बताया था कि ऐसे ये वाला जो डंडा है इसको यहां लगाओ और ये जो दोनों डॉट्स बने होते हैं इनको जीरो के रूप में ले लो, एंड ऑफ का मतलब हो गया मल्टीप्लाई, और यहां पर लिख दो 350 इक्वल टू 21। ये देखो जीरो से जीरो कैंसिल, पांच से काटोगे पांच सत्ता में पैंतीस, पांच दुना में दस, सात तिया कितना हो गया इक्कीस, और तीन दुना छह। तो इस तरह से आंसर आ जाएगा। ये दूसरा पैट तरीका है। बट मैंने पहला जो तरीका बताया वो इसलिए बताया कि अगर आप पेन तक नहीं चलाना चाहते हो, इस तरीके को बिना पेन चलाए नहीं सॉल्व कर सकते हो। लेकिन जो तरीका मैंने बताया कि साढ़े तीन सौ का दस परसेंट पैंतीस हो गया, मतलब एक चीज तो कंफर्म है कि आंसर दस परसेंट से नीचे है। अब साढ़े तीन सौ का पांच परसेंट सर साढ़े सत्रह हो गया और एक परसेंट साढ़े तीन, दोनों को ऐड कर दिया तो छह परसेंट की वैल्यू आ गई इक्कीस। इस तरह से हम जुबान से भी लगा सकते हैं, बस थोड़ी प्रैक्टिस की जरूरत होती है। जब आप प्रैक्टिस करना शुरू करोगे, डेली पैटर्न पर प्रैक्टिस करना शुरू कर दोगे तो आपको सब आसान लग जाएगा। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। लिखा गया if x का आठ प्रतिशत वाई का चार परसेंट है तो यक्स का बीस परसेंट कितना होगा। कितना आसान सवाल है बेटा, आपको यहां भी पैटर्न ढूंढना है, लगाने नहीं लगना है क्वेश्चन को। लास्ट टाइम आपके एग्जाम में ना कुछ ऐसे ही क्वेश्चन पूछा गया था, मैं कराऊंगा उसको भी। X का आठ परसेंट वाई का चार परसेंट है, परसेंट में वैल्यू देखो ना, तो पूछा क्या गया x का बीस परसेंट, x का बीस परसेंट वाई का कितने परसेंट होगा। एक बात बताओ, यहां आठ था तो यहां चार है, मतलब आठ का आधा इधर है तो बीस का आधा इधर होगा, दस परसेंट होगा, और y का दस परसेंट, y गुना में दस बटा में सौ, यही तो लिख सकते हैं हम इसको। जीरो से जीरो कैंसिल, बचा क्या y अपॉन टेन, तो आंसर क्या हो गया, x का जो बीस परसेंट होगा वो होगा y अपॉन टेन, क्योंकि यहां पे आंसर फ्रैक्शन के रूप में दिया है। इतना आसान सा पैटर्न है, आपको कुछ नहीं सॉल्व करना है, पैटर्न पकड़ना है, क्वेश्चन सॉल्व। बताओ मजा आया कि नहीं आया, जल्दी से बताओ भाई, मजा आया कि नहीं आया। अभी बसंती के क्वेश्चंस नहीं आए, ना ही चंद्रमुखी के आए, तो वो भी आएंगे और उन क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। आप लोगों को percentage में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, मैं एक बार जानना चाहता हूं, जल्दी से बता दो भाई, ठीक है। बहुत बढ़िया, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। आज ट्वेंटी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, चाहे उसमें कितना भी टाइम लग जाए। मतलब आज कल हमने टेन किया था, आज भी हम टेन करेंगे, ठीक है। बट कल मैंने होमवर्क दिया था, आज मैं होमवर्क नहीं दूंगा, होमवर्क उसके बाद एक्स्ट्रा दूंगा।
देखो आ गया गेम, साढ़े बारह percent of a number is twenty. इसका मतलब समझते हो बेटा, लिखा गया है किसी संख्या का साढ़े बारह परसेंट जो है वो है बीस। किसी संख्या का साढ़े बारह परसेंट बीस है, तो पूछा गया है उसका साठ परसेंट क्या होगा। अब समझिए ध्यान से, किसी भी संख्या का साढ़े बारह परसेंट बीस है तो उस संख्या का सौ परसेंट कितना होगा, बताओ जल्दी से। अब एक बात बताओ मुझे, साढ़े बारह को सौ बनाने के लिए कितने से मल्टीप्लाई कराओगे? अब यही सब चीजें हैं जो अपने दिमाग में आपको सीखनी है। तो सर सौ को साढ़े बारह बनाने के लिए, साढ़े बारह बनाने के लिए हम कितने से भाग किए थे? आठ से। अगर ये याद होगा ना तो आंसर कर दोगे फटाक से। तो सर अगर साढ़े बारह को सौ बनाना है तो मल्टीप्लाई आठ से करा देंगे। तो इसका मतलब साढ़े बारह को सौ बनाने के लिए आठ से मल्टीप्लाई, तो इधर भी तो आठ से मल्टीप्लाई होगा। इसका मतलब वो संख्या हो गई एक सौ साठ। बताओ क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? संख्या हो गई एक सौ साठ। अब कोई वैल्यू हंड्रेड परसेंट है और वो अब एक सौ साठ है, तो इसका दस परसेंट कितना होगा? देखो समझाने में आपको टाइम लग रहा है, नहीं तो ये सब क्वेश्चन जुबान से लगने वाले हैं। अगर आपको ये पता हो कि साढ़े बारह को सौ कैसे बनाएँगे बेटा, तो आप ये सब क्वेश्चन जुबान से कर दोगे। तो इसका दस परसेंट सोलह हो गया। सर साठ परसेंट कितना होगा? तो छह से गुणा करा लेते हैं, सोलह छका कितना हो गया? छियानवे। पैटर्न सीखिए, वरना आप, मुझे पता है आप लोग ऐसे भी लगा सकते हो कि मान लिया वो संख्या यक्स है, तो यक्स का साढ़े बारह परसेंट बराबर बीस, फिर वो नंबर निकालोगे। तो ये तो आपका पुराना तरीका है, बट अगर आपने जो मैंने सिखाया है वो सीख लिया तो एक चीज का फायदा है, क्या? कि आपको ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं रहेगी कि हमें वो पैटर्न आ रहा है कि नहीं आ रहा है। आपको सिर्फ जुबान से लगा सकते हो ऐसे क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, जुबान से लगा सकते हो। कैसे? सिंपल है सर, साढ़े बारह परसेंट दिया है बीस, तो हंड्रेड परसेंट कितना? सोच लिया सर, यहां आठ से गुणा, यहां भी आठ से गुणा, एक सौ साठ। अगर हंड्रेड परसेंट एक सौ साठ तो तुरंत दिमाग में आना चाहिए सर दस परसेंट जो होगा वो सोलह होगा, साठ परसेंट कितना होगा? सोलह छक्का छियानवे होगा, आंसर हो गया छियानवे। सिंपल, ऐसे उड़ाते हैं बेटा। मजा आया तो एक बार बता दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा सेशन को। Next question, if 75% of a number is added to 75, किसी संख्या का 75% में 75 ऐड करने पे वो संख्या खुद मिल जाती है। मतलब किसी संख्या के 75% में अगर 75 ऐड किया जाए तो वो संख्या खुद मिल जाती है। बेटा संख्या कितनी होती है? अपने आप में 100% होती है। तो एक चीज ध्यान देना, ये परसेंट की वैल्यू है, ये भी परसेंट की वैल्यू है, तो ये कितने परसेंट होगा? सर बहुत सिंपल है, अगर ये 75 है और यहां 100 लाना है तो ये बना 25%। इसका मतलब क्या कि 25% की वैल्यू 75 है। समझिए ध्यान से, 25% की वैल्यू 75 है तो 100% की वैल्यू कितनी होगी? संख्या पूछा गया है, देखिए ध्यान से, संख्या पूछा गया सर 25 चौक को 100, 75 चौक को 300, आंसर क्या हो जाएगा? 300। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। देखिए खेल है, अगर आपने खेलना सीख लिया तो मजा बहुत आने वाला है। मजा आया इस क्वेश्चन में। संख्या के 75% में अगर 75 जोड़ा जाता है तो संख्या मिल जाती है। तो हमने दोनों तरफ 100% मतलब परसेंटेज वैल्यू रख रखी थी। अभी 25% की वैल्यू हमें कितनी मिल गई? 75। 25% की वैल्यू कितनी मिल गई? 75। तो ऑब्वियस सी बात है, ये 3 गुना था तो ये भी तो अपने आप में 3 गुना होगा। आप ऐसे भी लगा सकते हो। आप 25 को 100 बना रहे हो 4 से गुणा करके, तो 75 में भी 4 से गुणा करना पड़ेगा, ऐसे भी लगा सकते हो। जैसे भी आपको सेट पड़े आप उसको लगा सकते हैं, ठीक है। So let us move to the next question. अभी देखो भाई क्या लिखा है, if the price of a pencil is decreased by 16 complete two by three percent, ये जो लिखा है इसको आप मान लीजिए 16 complete two by three percent, it becomes as R S three less. इसका मतलब क्या हुआ सर, जब 16 सही एक बटा तीन परसेंट कम किया गया तो वो रुपए में 3 कम हो गया, बस इतना समझिए। यानी कि 16 सही एक बटा तीन परसेंट की कमी करने पे ये 3 रुपए कम हो जाता है। मतलब एक चीज क्लियर हुआ कि सर 16 सही दो बटा तीन परसेंट की जो वैल्यू है वो 3 रुपए की है। वैल्यू कितने रुपए की है? 3 रुपए की है। अब एक बात बताओ मुझे, 16 सही दो बटा तीन परसेंट को, सोलह सही दो बटा तीन परसेंट को, अच्छा पूछा क्या गया है, नया मूल्य आपको बताना है, मतलब कमी के बाद का मूल्य आपको बताना है। समझिएगा ध्यान से, सवाल ने पूछा है कि नया मूल्य आपको बताना है, इसका मतलब पहले मतलब 100% मूल्य कितना रहा था उसमें से आपको ये 3 रुपए माइनस करना है, तब नया मूल्य पता चलेगा। तो बताओ अगर 16 सही दो बटा तीन परसेंट तीन रुपए है तो 100% कितना होगा? अब आपको अगर याद हो, क्या टेबल, तो वो क्या लिखवाया गया था? देखिए सोलह सही दो बटा तीन परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू सिर्फ याद होना तो भी आप आंसर कर सकते हो। जितने से यहां पर डिनोमिनेटर दिख रहा है, छह दिख रहा है, इसी छह से अगर इस परसेंट वैल्यू में मल्टीप्लाई कराओगे तो आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। समझ में आ रही बात? और हंड्रेड परसेंट मिल जाने के बाद एक चीज कंफर्म हो जाएगी कि उस पेंसिल की पुरानी वैल्यू क्या थी। तो सर यहां पे कराना पड़ेगा छह से गुणा, तो इधर भी कराना पड़ेगा छह से गुणा, और इधर कराएंगे तो ये बन जाएगा अट्ठारह रुपए। मतलब पहले पेंसिल की वैल्यू हंड्रेड परसेंट यानी कि अट्ठारह रुपए थी। सवाल ने क्या कहा कि हम सोलह सही दो बटा तीन परसेंट माइनस कर देंगे। तो जब आप माइनस कर दोगे तो जो न्यू, न्यू प्राइस होगा, जो नया मूल्य होगा बेटा, वो कितना हो जाएगा? वो हो जाएगा अट्ठारह माइनस तीन बराबर पंद्रह रुपए। देखिए ऑप्शन में अट्ठारह रुपए भी दिया गया, बट ये रॉन्ग है क्योंकि नया पूछा गया है। तो आंसर क्या सही होगा आपका? Fifteen rupees will be the right answer. Clear? समझ में आया? बहुत सिंपल है। क्वेश्चन ने कहा है कि सोलह सही दो बटा तीन परसेंट कम होने पर तीन रुपए कम होते हैं। इसका मतलब सोलह सही दो बटा तीन परसेंट की वैल्यू तीन रुपए है, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू अट्ठारह रुपए। चूंकि कम करके बताना है इसलिए तीन रुपए माइनस कर दिया हमने, तो कितना आ गया? पंद्रह रुपए। Let's move to the next question. Vivek gets sixty marks, साठ नंबर पाता है, and fails by twenty mark, बीस नंबर से फेल हो जाता है। In an English paper where the maximum mark is two hundred, और उसका मैक्सिमम मार्क यानी कि हंड्रेड परसेंट की जो वैल्यू है वो दिया गया है दो सौ है। समझिएगा ध्यान से, maximum mark means hundred percent. Find the pass percentage, आपको बताना है पास Percentage कितना होगा। तो एक बात बताइए, विवेक पाता साठ नंबर है और बीस नंबर से फेल हो गया, इसका मतलब बीस अगर और पा जाता तो ये पास हो जाता। बताओ भाई, बीस अगर और पा जाता तो ये पास हो जाता, मींस उसको अस्सी मार्क चाहिए पास होने के लिए, अस्सी मार्क चाहिए पास होने के लिए, और कुल कितना मार्क है? दो सौ मार्क है पूरा का पूरा। तो बताओ ना पास Percentage कितना होगा? तो बहुत सिंपल है, पास होने के लिए अस्सी चाहिए और टोटल कितना है टू हंड्रेड, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड करा दो, आंसर आ जाएगा। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, दो चौको आठ, यहां पे हो गया फोर्टी परसेंट। मतलब पासिंग मार्क जो है वो फोर्टी परसेंट चाहिए। नहीं आया समझ में सर, एक बार और बता दीजिए, फिर से सुन लो भैया।
लिखा गया विवेक 60 नंबर पाता है और 20 नंबर से फेल हो जाता है। इसका मतलब सर 60 में अगर 20 पा जाता तो वो पास हो जाता, मतलब पासिंग मार्क आपको कितना चाहिए? पास होने के लिए 80 नंबर चाहिए। भाई पास होने के लिए कितना चाहिए? 80 नंबर चाहिए। और टोटल जो पूर्णांक है यानी कि टोटल मार्क जो है या मैक्सिमम मार्क जो है वो कितना है? वो है 200। तो मैं अगर यही पूछूँ कि 200 में से 80 नंबर पाए हो कितने परसेंट मिला, तो बेटा 80 बटा में 200 गुना में 100 करोगे तो 0 से 0 कैंसिल, 0 से 0 कैंसिल, दो चौको आठ, यानी कि 40% will be the right answer. Clear हुआ? चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। A man's net income after paying a tax of 25% is 67500. Find the gross income. तो बेटा देखो लिखा क्या गया है, एक आदमी की 25% टैक्स देने के बाद जो इनकम है वो 67,500 है। एक बात बताओ, अगर टोटल इनकम 100% रही हो और उनमें से 25% टैक्स दे दिया गया हो तो बची कितनी? सर 75%। इसका मतलब हमें 75% की वैल्यू दी गई है 67500। क्या दी गई है? 67500 दी गई है ना। तो अब एक बात बताओ, हमें पता क्या करना है? ग्रॉस इनकम यानी कि 100% कितना रहा होगा ये हमें पता करना है। लेकिन 100% तब पता होगा ना जब बेटा 25% पता हो, क्योंकि 25 में हम 4 से मल्टीप्लाई करा के 100 निकाल सकते हैं। अब सोचो 75 को 25 कैसे बनाएँगे, 3 से भाग करके, तो भाग कर लेते हैं ना, 3 दुना 6, फिर देखिए 3 दुना 6 और यहां पे एक बचा 15, 3 पचे 15 एंड डबल जीरो। तो ये 25% की जो वैल्यू हो गई वो हो गई दो सौ पच्चीस, सॉरी ये हो गई 22,500। तो 100% कितना हो जाएगा सर, इसका 4 गुना कर लेते हैं। अब देखिए 4 गुना करोगे तो सीधी सी बात है भाई, 225 का 4 गुना होता है 1000, 225 का 4 गुना कितना होता है 1000, और ये डबल जीरो यहां भी, तो कितना हो गया ये जल्दी से बताइए भाई कितना हो गया। तो ये हो गया आपका आंसर 100% सकल आय कितनी रही होगी। ये क्या निकल रहा है, मुझे से, मेरे से गलती हो गई क्या कहीं पे? हाँ जी देखिए यहां पे गलती हुई है, 225 का 4 गुना, 225 का 4 गुना कितना होगा, 200 का 4 गुना 800 होता है, 2500 को 100 होता है, ये 900 होगा। मैंने गलती कर दी थोड़ी सी। 225 का जो 4 गुना होगा वो होगा 900 और ये double zero. So answer will be option number D. ठीक है, चलिए let's move to the next question.
If the price of 1 kg of rice is increased by 25%, एक किलोग्राम चावल का दाम 25% बढ़ा दिया गया, मतलब क्या हुआ, एक किलोग्राम चावल का जो प्राइस है, ऐसे लिखा करो शॉर्ट फॉर्म में, वो 25% इंक्रीज कर दिया गया। द इंक्रीज इज 12, मतलब जो पैसा बढ़ा है और रुपए में कितना है, यानी कि 25% की वैल्यू कितनी हो गई, 12 रुपए। Find the new price of rice per KG. ये वही वाला सवाल है जैसे हमने वहां पे 3 रुपए माइनस किया था। तो बेटा 25% की वैल्यू 12 है और ये बढ़ाया हुआ है, तो 100% कितना आएगा सर, बारह चौको अड़तालीस। तो पहले दाम था 48 रुपए, अभी जो दाम है वो 125% है। क्यों? क्योंकि 25% बढ़ा है। तो 125 कैसे आएगा, इन दोनों को ऐड कर दो, तो 48 और 12 कितना हो गया, 60 रुपए। तो नया जो दाम बना वो 60 रुपए। अरे ऐसे सोचो ना कि 25% बढ़ा है, इसका मतलब पहले 48 था, 12 और बढ़ गया तो बना कितना, 60 रुपए। अब बिक रहा है ना चावल, अब तो 60 रुपए बिकेगा। Let us move to the next and last question of the day, and इसके बाद आपको एक होमवर्क क्वेश्चन भी मिलेगा। तो अगर अभी तक समझ में आया हो तो एक बार लाइक कर सकते हो सेशन को, ठीक है। चलो भाई next question. The daily wage is increased by 20% and a person now gets 25 rupees per day. बहुत सिंपल है भैया, 20% की वैल्यू दी गई है 24 रुपए। अब पूछा गया what was his daily wage before the increase, बढ़ने के पहले, बढ़ने के पहले कितने उसकी मजदूरी थी। एक सॉरी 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 थोड़ा सा उल्टा हो गया। लिखा गया है 20% की वृद्धि के बाद एक व्यक्ति को 24 रुपए प्रतिदिन मिलते हैं। तो 20% वृद्धि मतलब अभी वो 120 रुपए, 120% जो है वो उसका 24 रुपए है। 120% जो है वो उसका कितना है, 24 रुपए है, ठीक है। तो पूछा गया है, आ, क्या लिखा है, the daily wage is increased by 20% and a person now gets R S 24। हाँ ठीक है, बिल्कुल 120% जो है वो 24 रुपए है। तो सोचिए ना, 24 का 5 गुना होता है 120, मतलब अगर हम इधर से इधर आए तो हमने 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 24 का 5 गुना। या आप दूसरे वर्ड में कह सकते हो कि यहां 5 से भाग करेंगे तो हम 24 के पास पहुंचेंगे। अब पूछा गया 100% यानी कि बढ़ने के पहले कितने रुपए मिलता होगा। तो बेटा सोचो, अगर 5 से भाग करके 24 पर मिले हो तो 100 में 5 से भाग करोगे तो कितना मिलेगा, 20 रुपए। आंसर विल बी 20 रुपीज। फिर से समझा देता हूं, लिखा गया है daily wage is increased by 20%, 20% बढ़ा दिया जाता है। मतलब अगर हम परसेंट की बात करें तो पहले 100 रहा होगा तो अभी 120% हो गया, ठीक है। A person now gets R S twenty four per day, तो वो 24 रुपए पर डे पाता है। तो बेटा 120% अगर 24 रुपए है तो 100% कितना होगा, यही कंसेप्ट आपको पता करना है। तो 120 में अगर 5 से भाग दोगे तो 24 बनेगा, तो 100 में पांच, 5 से भाग दोगे तो कितना बनेगा, 20 रुपए। So answer will be 20 rupees. Clear. Next question is your homework question. So इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है। हम लोग नेक्स्ट टर्म में जब मिलेंगे, यानी कि मंडे को जब मिलेंगे बेटा, तो हम इस क्वेश्चन से शुरुआत करेंगे और हम अच्छे अच्छे और अच्छे अच्छे अलग अलग टाइप के क्वेश्चन सीखने वाले हैं। So to be ready and अच्छे से percentage सीखने के बाद हम profit and loss next week में स्टार्ट करेंगे। एंड मैं वादा करता हूं आपसे KVS exam के पहले पहले आपको मैथ और साइंस आपसे कोई छीन नहीं सकता, ठीक है। बस आपको लगे रहना है, ठीक है। सो थैंक यू। और अगर आप हमारे कोर्स से जुड़ना चाहते हो आप जुड़ सकते हो। Simple the Zorawar classes, the Zorawar classes का ऐप आपको डाउनलोड करना है Play Store से। वहाँ से जाइए आप अपना आ, उसमें इनरोल, अपना नाम, नंबर सब आ, उसमें अपनी आईडी बनाइए। Store सेक्शन में जाके आप अपने आप को इनरोल करा सकते हो। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि हम डेली 5 क्लासेस देते हैं बेटा। हम सिर्फ कहने नहीं आते हैं कि हम आ, ऐसे पढ़ो ऐसे पढ़ो, हम आपको वो चीज़ देने आते हैं। तो हमारा बिलीव इसी चीज़ में है, ठीक है। और वो 5 क्लासेस की टाइमिंग क्या है, सुबह 7 बजे आपको साइंस मिलेगी, सुबह 7 बजे आपको साइंस, 9 बजे करंट अफेयर, और नेक्स्ट मंडे से आपकी एक और क्लास ऐड होगी, वो भी बता देता हूँ। 9 बजे आपको करंट अफेयर, 11 बजे सुबह में आपको हिंदी मिलती है, 11 बजे सुबह में हिंदी मिलती है, दिस इज मॉर्निंग स्लॉट। उसके बाद इवनिंग स्लॉट में 4 बजे शाम को मैथ मिलती है, जैसा आपको मिली है। उसके बाद फिर 9 बजे आपको मिलती है ईवीएस। अब मंडे से 10 बजे आपको मिलेगी, जिसमें 3 क्लासेस हैं। आपकी पेडागॉजी की क्लास है, ठीक है, child, child development and pedagogy की क्लास है, उसके बाद आपकी कंप्यूटर की क्लास है एंड रीजनिंग की क्लास है। तो इस तरह से 3 क्लासेस इसमें हैं जो कि day by day alternate days पे चलती हैं। और इंग्लिश की क्लास भी अल्टरनेट डे पे चलती है, जैसा कि आज सुबह में चली, थर्सडे को सुबह में चलती है, याद रखिएगा थर्सडे को इंग्लिश सुबह में चलती है और फ्राइडे को इंग्लिश शाम में चलती है, यानी कि कल शाम में चलेगी, ठीक है। फ्राइडे को इंग्लिश शाम में चलती है, तो इंग्लिश थर्सडे को मॉर्निंग स्लॉट में चलती है और इंग्लिश फ्राइडे को इवनिंग स्लॉट में चलती है, ठीक है। तो ये हमारा पैटर्न है, हमारा टाइम टेबल है, आप फॉलो कर सकते हो। All the best, thank you.